नमस्कार आदाब, आप देख रहे हैं On Record Mira Bhayandar. थाना एंटी करप्शन ब्यूरो की टीम ने अमित अवाले नामक ऑफिसर के खिलाफ में एक लाख रुपए की रिश्वत लेते हुए एक मामला दर्ज किया है और ये रिश्वत की रकम उनके राइटर प्रथमेश पाटिल को दी जा रही थी। करीब साढ़े आठ बजे ये रकम नयानगर पुलिस चौकी जो शम्स मस्जिद के पास में वहाँ पर दी गई है। रंगे हाथों पुलिस को यहाँ पर गिरफ्तार किया है एंटी करप्शन ब्यूरो ने। आप सबको मैं बता दूं कि आज ही नयानगर पुलिस थाने के सीनियर पीआई जगदाले ने चार्ज लिया है और आज ही ये मामला सामने आया है। क्या है ये पूरा मामला, किस बात की एक लाख रुपए की रिश्वत दी जा रही थी, आइए हम जानते हैं पीड़ित के जो पत्नी है उनसे कि क्या था पूरा मामला। जी आप अपना नाम बताइए और क्या है ये पूरा मामला, किस बात की आपसे रिश्वत मांगी गई थी?
आ, मेरा नाम है ना बुशरा समीर अली शेख है। हाँ, और हम लोगों से रिश्वत मांगी गई थी और मेरे हस्बैंड के ऊपर जो समीर जिनका नाम है उनके ऊपर झूठा केस बनवाया बनाया गया था और झूठा एफआईआर बनाने की वजह से पुलिस वालों ने हमारे ऊपर है ना दबाव डाला और बोला कि इन्वेस्टिगेशन कर रहे हैं, झूठा एफआईआर आया एफआईआर आया है, एफआईआर आया है, लेकिन उसके बावजूद भी बार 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 हमसे पैसे की मांग की जा रही थी और उस दबाव में आके हमसे एक लाख रुपए मांगे गए थे। जी हाँ, और हमारा जो ये मैटर था उसमें है ना रवि और क्या बोलते रवि यादव और एक है हुसैन शुमालिया करके है और एक और है, क्या नाम है उनका, मुझे तो नाम भी याद नहीं आ रहा है उनका।
जी नहीं, मैं मैं ये जानना चाहूँगा कि आपके पति के खिलाफ में किस प्रकार का मामला दर्ज हुआ था, कब मामला दर्ज हुआ था और उसमें क्या पुलिस की तरफ से आपसे बताया जा रहा था?
हाँ, नायगांव की ज़मीन के ऊपर ये मामला उन लोगों ने सब कुछ किया है, पैसे का लेन देन और झूठा एफआईआर। नायगांव की ज़मीन है मेरे हस्बैंड की समीर की, और उसके खिलाफ उन लोगों ने उस ज़मीन पर अवैध कब्ज़ा करने के लिए और ये सब षड्यंत्र रचा गया है।
जी नहीं तो यहाँ पर नया नगर थाने में व- नया नगर पुलिस स्टेशन में किस बात को लेकर मामला दर्ज हुआ था आपके पति के खिलाफ?
मेरे पति के खिलाफ इस मामले को लेके दर्ज हुआ है ना कि वो उनके ऊपर ये जो रवि यादव है और एक हैं दूसरे भी हैं उनके साथ में, आ, किन्नर हैं वो कोई, और इस ये जो हुसैन करके, तीनों ने मिलके प्लान किया एक लड़की के साथ में। हाँ, लड़की को ला के बोले दूसरे दूसरे जुडिशियन में बिठाकर और मेरे हस्बैंड के ऊपर झूठा एफआईआर करेंगे, रेप का मामला।
अच्छा, मतलब इस नया नगर पुलिस थाने में आपके पति के खिलाफ में तीन सौ छिहत्तर जो रेप होता है वो उसका मामला दर्ज हुआ है।
जी जी हाँ, ये रेप का मामला दर्ज किया गया है।
ये कब हुआ है?
ये मुझे तो याद नहीं आ रहा है।
एक महीना पहले करीब।
हाँ, एक महीना हो गया इसको, एक महीना हो चुका है।
जी
कुछ चार से पाँच तारीख को हुआ था ये।
तो वो एफआईआर दर्ज होने के बाद में फिर आप लोगों के साथ में अन्याय हुआ है तो फिर कौन आपके लिए मदद किया है, लिए आया और आपने कहाँ कहाँ पर न्याय मांगने की गुहार लगाई?
हमारे एक हैं बीजेपी के हैं कार्यकर्ता वसई नायगांव के, उन्होंने हमारी मदद की और हम लोगों ने मतलब वो इन्वेस्टिगेशन में ये मामले को डाला, उन्होंने हमें राय दी तो हमने जगह जगह लेटर डाले और ये मामला जब इन्वेस्टिगेशन में आया और जब साबित हो गया
हम्म, हम्म।
जी।
कि ये झूठा एफआईआर है, झूठा एफआईआर है।
हाँ।
तो पुलिस वालों को जब पता चला झूठा एफआईआर है तो उन्होंने हमसे पैसे की मांग शुरू कर दी।
तो कौन ऑफिसर ने आपसे पुलिस की पैसों की मांग की और कितने पैसों की डिमांड की थी?
हमसे पहले दस लाख बोला गया था, अमित हवाले करके हैं, उन्होंने एपीआई हैं वो, उन्होंने हमसे पैसे की मांग की थी।
जी।
पहले उन्होंने दस लाख कहा, फिर पाँच लाख कहा, फिर ऐसा करते करते हमसे फिर हम लोगों ने कहा हमसे तो इतना नहीं हो पाएगा, जबकि झूठा एफआईआर है।
हाँ।
फिर भी उन्होंने हमने उनको एक लाख रुपए दिए।
जी।
हाँ।
तो पैसे कब दिए थे आपने?
हमने अभी कल ही आज ही आज ही दिए उनको पैसे।
जी जी। कहाँ पर दिए थे?
ये Nayanagar police station beat है ना, बीट चौकी, वहाँ पे दिए थे।
हाँ हाँ हाँ। अच्छा अच्छा।
जी हाँ।
जी तो अभी आपको लगता है कि आपके साथ में न्याय होगा, पुलिस आपको न्याय देगी?
जी हाँ, अब लगता है पुलिस न्याय देना चाहिए, जब इतना सब कुछ हो गया है कि उनका पकड़े गए हैं, सब कुछ हुआ है।
हाँ हाँ। जी।
हाँ, देख रहे हैं वो भी कि मेरे हस्बैंड बेकसूर है, इनोसेंट है, उनको फंसाया गया है इस मामले में और सिर्फ ये ज़मीन का विवाद के ऊपर हो रहा है।
जी। हम्म हम्म। जी।
जी।
तो आपको नहीं लगता है कि जो एक, एक महीना पहले जो आपके पति के खिलाफ में एफआईआर दर्ज हुआ है, उस एफआईआर दर्ज करने के लिए जितने लोग शामिल थे, जो आपके कहने के मुताबिक वो एक षड्यंत्र रचा गया था, एक साजिश रची गई थी, तो उसमें उस वक्त के पुलिस वाले भी रहेंगे, उसमें उस वक्त और भी जो लोग रहेंगे, तो ये फर्जी आपके कहने के मुताबिक ये फर्जी और झूठा एफआईआर दर्ज हुआ था, तो उस वक्त के जो लोग थे दोषी थे उनकी भी इंक्वायरी हो, अगर वो दोषी पाए जाते तो उन पर भी कानूनी कार्रवाई हो।
जी हाँ, उन पे भी होनी चाहिए कानूनी कार्रवाई, जो जो लोग शामिल थे इस एफआईआर कराने में।
जी।
अब मुझे तो पता नहीं कौन कौन थे, जो भी शामिल होंगे सबके ऊपर कानूनी कार्रवाई होनी चाहिए, ये मेरा मानना है। हाँ, जब अब इन्वेस्टिगेशन हो रही है, अभी पूरी तरीके से हो रही है, तो सबके ऊपर कार्रवाई हो, सब पे केस होना चाहिए। हाँ, मुझे न्याय मिलना चाहिए, मेरे हस्बैंड को न्याय मिलना चाहिए। आज वो पीड़ित हैं, इनोसेंट आदमी के ऊपर उन लोगों ने इतना बड़ा केस, ज़िंदगी लाइफ का सवाल था उनके। ऐसे केस में घर बर्बाद हो जाते हैं, बहुत कुछ मैटर होता है, मियाँ बीवी का रिश्ता भी ख़राब हो सकता था। हाँ, लेकिन मैं जानती थी मेरे हस्बैंड इनोसेंट है, उनके ऊपर झूठा सब कुछ झूठा आरोप लगाया गया है। जी।
धन्यवाद हमसे बात करने के लिए। एक आखिरी सवाल का जवाब जानना चाहूँगा मैं कि आपके पति करते क्या है?
मेरे हस्बैंड तो उनका तो नायगांव वसई में वही ज़मीन प्लॉट ही है उनका।
अच्छा, प्रॉपर्टी का बिजनेस।
जी, प्रॉपर्टी का बिजनेस है।
और आप लोग रहते कहाँ पर हैं?
अभी हम लोग दहीसर में रहते हैं।
धन्यवाद हमसे बात करने के लिए। ये है पीड़ित समीर शेख की पत्नी, जिनका कहना है कि एक महीना पहले इसी नयानगर पुलिस थाने में जो एफआईआर दर्ज हुआ था, जिसमें बलात्कार की धाराएं लगाई गई थी इनके पति के खिलाफ में, उस एफआईआर के जो जांच अधिकारी थे अमित आवाले, इन्होंने करीब एक महीने से इन्वेस्टिगेशन जारी रखा था और इनसे 10 लाख रुपए का डिमांड किया गया था, ऐसा इन्होंने आरोप लगाया है। 10 लाख पे से वो बात 5 लाख पे आई है और 5 लाख पे से आज उसकी एक किश्त 1 लाख रुपए के तौर पर जब दी गई तो एंटी करप्शन ब्यूरो की टीम ने उन्हें रंगे हाथ गिरफ्तार किया है। तो नया नगर पुलिस थाने में इतने बड़े पैमाने पर यह करप्शन का काम चल रहा था, क्या इसकी भनक यहाँ के जिम्मेदार अधिकारियों को नहीं थी? और सबसे बड़ा सवाल यहाँ पर यह होता है कि जैसा इन्होंने आरोप लगाया है कि एक महीना पहले जो एफआईआर दर्ज हुआ था, उस एफआईआर को एक साजिश के तहत यहाँ पर दर्ज करवाया गया था। तो उस साजिश में क्या पुलिस भी जिम्मेदार थी? क्या उस साजिश में और भी जो लोग जिम्मेदार थे? क्या उस साजिश में जिस महिला ने एफआईआर दर्ज किया था वो भी उसे भी कहीं ना कहीं इस्तेमाल किया गया? ऐसे कई सारे सवाल खड़े होते हैं। आशा करते हैं कि इस पूरे मामले की जांच सीपी मधुकर पांडे ज़रूर करवाएंगे कि जो पहले जो एफआईआर दर्ज हुआ था उसमें क्या सच में वैसी घटना घटी थी या फिर कोई आर्थिक लेन देन करके वो एफआईआर दर्ज हुआ था, इसकी निष्पक्ष रूप से जांच होना ज़रूरी है। बहरहाल एंटी करप्शन ब्यूरो की जो फोर्ड मैडम हैं, जो थाना एंटी करप्शन ब्यूरो से आई है, उनकी आप गाड़ी देख सकते हैं। ये वही एंटी करप्शन की गाड़ी है। इस वक्त नया नगर पुलिस थाने में रात के करीब दो बज रहे हैं और यहाँ पर एफआईआर टाइप होने का काम चल रहा है। प्रथमेश पाटिल नामक जो अमित आवाले के राइटर है, उन्होंने एक लाख रुपए रंगे हाथों स्वीकार है, उन्हें रंगे हाथों गिरफ्तार किया गया है, उन्हें यहाँ पर बैठाया गया है। और जो मुख्य जो आरोपी है, जो उस उस एफआईआर के जो जांच अधिकारी थे अमित आवाले, ये फरार बताए जा रहे हैं। देखना है कि कब तक उनकी गिरफ्तारी होती है और इस पूरे मामले में क्या Mira Bhayandar वसई विरार निष्पक्ष रूप से जांच करेगी और दोषियों पर कार्रवाई करेगी, आने वाले समय में पता चलेगा। आप देख रहे हैं कैमरामैन आरिफ कुरैशी और साबिर शेख के साथ ऑन रिकॉर्ड Mira Bhayandar. धन्यवाद।